अस्सलाम वालेकुम everyone and welcome back to Dubai Infotech channel. UAE में, Dubai में फ्रेशर्स को कितनी सैलरी मिलेगी? बहुत सारे मेरे व्यूअर्स मुझसे काफ़ी टाइम से एक चीज़ पूछ रहे जी कि अगर वो यहाँ पे एज अ fresher आ रहे हैं, आने का प्लान कर रहे हैं, तो उनको एक माइंडसेट में अंदर एक सैलरी चाहिए जी कि इतनी सैलरी तक वो यहाँ पे उनको मिल सकती है। इस video में मैं आप लोगों को यही सारी डिटेल्स दूंगा कि अगर आप लोग यहाँ पे आ रहे हैं एज अ fresher, आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है लेकिन नेसेसरी क्वालिफिकेशन है रिगार्डिंग टू that job जिसके लिए आप यहाँ पे आ रहे हैं, तो आप लोगों के अप्रॉक्सीमेटली कितनी सैलरी आपको मिल सकती है। यहाँ पे इस video में मैं आपको वही सारे प्रोफेशंस बताऊंगा कि जो कि लोग मुझसे पूछ रहे हैं। अगर कोई चीज़ मिस हो जाती है जो कि आपके प्रोफेशन से रिलेटेड नहीं है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, मैं उसके बारे में भी आपको रिसर्च करके बता दूंगा। सबसे पहले मैं आप लोगों को यहाँ पे ये क्लियर कर दूं कि जब से पेंडेमिक आया था तो डेफिनेटली पूरी दुनिया भी इसमें जो स्पेशली लोग थे जो काम कर रहे थे वो भी बुरी तरह इफेक्ट हुए थे। यहाँ पे यूएई में भी बहुत सारी कंपनीज ऐसी थी जिनकी जो सैलरीज थी वो कम की गई थी, कुछ स्टाफ को भी रिडंडेंट किया गया था, लेकिन अभी बहुत सारी जितनी भी मैक्सिमम सारी ही कंपनियां वो बैक टू नॉर्मल आ चुकी हैं, जो भी सैलरीज है वो वापस बैक टू नॉर्मल आ चुकी हैं। जो अभी यहाँ पे लेटेस्ट सर्वेज हो रहे हैं उसमें ये बताया जा रहा है कि जी लाइकली इस साल 2021 के अंदर जो डिफरेंट कंपनीज हैं वो अपने स्टाफ की सैलरीज को अप टू 3.6% इंक्रीज कर सकती हैं। इसमें ये लाजमी नहीं है कि हर कंपनी ही करेगी, लेकिन जो भी मेजर कंपनी है वो डिपेंडिंग ऑन their business वो अभी सैलरीज को बढ़ा सकती है, जो कि एक पॉजिटिव साइन है। डेफिनेटली जब कंपनीज का बिजनेस अच्छा होता है तो उसके जो एम्प्लॉयज़ हैं उनको भी बेनिफिट मिलना चाहिए। यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको ये बता दूं कि ये जो सर्वेज हुआ उसमें ये बताया जी कि ये जो इंक्रीज़ है ये पिछले सालों की निस्बत थोड़ा सा कम है, जो कि पेंडेमिक से पहले थे उसमें 4.5% या 3.8% था, लेकिन इस टाइम पे ये 3.6% है, जो लाइकली 2022 में इंक्रीज़ भी हो सकता है। यहाँ पे अगर आप लोग आने का प्लान कर रहे हैं यूएई के अंदर तो एक चीज़ मैं आप लोगों को यहाँ पे एक्सप्लेन कर दूं कि जो भी आपकी सैलरीज होती है वो दो कैटेगरीज की होती है। कुछ कंपनीज ऐसी होती हैं जो आप लोगों को एक ग्रॉस पैकेज दे देती है, कुछ आपको एक बेसिक पैकेज देती है और उसके साथ में फैसिलिटीज़ भी देती है। ग्रॉस पैकेज क्या होता है, उसमें आपको एक कंपनी बताएगी जी कि मैं आपको पाँच हज़ार दिरहम दूंगा, इस पाँच हज़ार दिरहम में आपकी बेसिक सैलरी भी इंक्लूड है, आपने खाना पीना भी खुद है, आपकी रिहाइश अकोमोडेशन भी आपने खुद देखनी है, ट्रांसपोर्टेशन भी खुद ही देखनी है। तो इसमें कुछ लोगों को ये सूट करता है। और अदर हैंड कुछ कंपनीज ऐसी भी होती है जो कि आपको एक बेसिक पैकेज दे देती है और उसके बाद में वो आपको फैसिलिटीज़ दे देती है। लाइक कुछ कंपनी आपको बोलेगी जी हम आपको तीन हज़ार बेसिक सैलरीज देंगे, लेकिन उसके साथ में हम आपको एक शेयर अकोमोडेशन भी दे देंगे और साथ में आपको ड्यूटी में आने के लिए जाने के लिए ट्रांसपोर्टेशन भी दे देंगे। तो ये जब भी चीज़ें होती है ये सारी कॉन्ट्रैक्ट के अंदर मेंशन होती है। जब भी आप साइन कर रहे होते हैं कॉन्ट्रैक्ट तो उसको बिल्कुल आंखें बंद करके आपने साइन नहीं कर देना है, आपने प्रॉपर तरीके से पढ़ना है जी कि आपको कंपनीज क्या क्या फैसिलिटीज़ दे रही हैं, इधर वो ग्रॉस सैलरी है या फिर वो एक बेसिक सैलरी के साथ आप लोगों को यहाँ पे सारी फैसिलिटीज़ भी दे रही हैं।
बहुत सारी जॉब्स ऐसी होती है जिनमें आप फ्रेशर्स हैं, आपके पास एक्सपीरियंस है या नहीं है, उसमें इतना ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है। लेकिन कुछ ऐसी जॉब्स होती हैं जिस जो हाई लेवल की जॉब्स होती है, सुपरवाइज़र लेवल की जॉब्स होती हैं, जिनके लिए आपके पास एक्सपीरियंस होना मस्ट होता है। जब उसमें थोड़ा सा सैलरीज का भी डिफरेंट होता है, डिफरेंस होता है। जैसे मैंने आपको बताया कुछ जो जॉब्स हैं जो कि बिल्कुल बिगनिंग लेवल में, उसमें इतना ज़्यादा सैलरीज के ऊपर डिफरेंस नहीं होगा क्योंकि वो बिगनिंग लेवल की है। लेकिन जैसे जैसे आप थोड़ा सा ऊपर जाते हैं तो डेफिनेटली एक्सपीरियंस और क्वालिफिकेशन काउंट होती है और वहाँ पे फ्रेशर्स के ऊपर और एक्सपीरियंस लोगों के ऊपर डिफरेंट होता है सैलरी का। लेकिन मोस्टली ऑलमोस्ट लाइक एक ही जैसी होती है बिगनर्स के लिए। अभी मैं आप लोगों को बता देता हूँ जो सबसे ज़्यादा व्यूअर्स पूछ रहे थे डिफरेंट प्रोफेशंस के बारे में, तो वन बाय वन वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ कि डिफरेंट प्रोफेशंस में, आईटी में, अकाउंट्स में, कस्टमर सर्विस में, सिक्योरिटी में, ड्राइवर्स की, बाइक राइडर्स की, क्लीनर्स की कितनी सैलरीज होती है। क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया मुझे सबसे ज़्यादा लोगों ने इसी बारे में पूछा है, तो अगर आप लोगों को प्रोफेशन इसमें मैं मिस कर जाता हूँ तो आप मुझे कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट कर सकते हैं। सबसे पहले जो व्यूअर्स हैं, कुछ ऐसे व्यूअर्स हैं जो कि कह रहे हैं जी कि हमारे पास कोई भी इतनी ज़्यादा ना तो क्वालिफिकेशन है ना ही हमारे पास इतना एक्सपीरियंस है, हम लोग किसी किस्म के काम में एडजस्ट हो सकते हैं, हेल्पर का काम कर सकते हैं, लोडिंग अनलोडिंग का काम कर सकते हैं, क्लीनिंग में जा सकते हैं। जो बिल्कुल बिगिनिंग लेवल की जॉब्स होती है अगर वो उनमें आना चाहते हैं तो उनकी कितनी सैलरीज उनको मिलेंगी। सो यहाँ पे जो भी सैलरी स्टार्ट होती है, बिल्कुल अगर आपके पास कोई क्वालिफिकेशन नहीं है, कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तो मिनिमम मिनिमम एक हज़ार दिरहम तो आपको मिलेगा ही मिलेगा। उसके बाद जो कंपनीज होती हैं वो डेफिनेटली जब आपकी सैलरी एक हज़ार होती है तो उसमें आप लोगों के साथ अदर बेनिफिट्स दे देते हैं, जिसमें आप लोगों को साथ में अकोमोडेशन और ट्रांसपोर्टेशन भी दी जाती है। ये उन लोगों के लिए जिनके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है, कोई भी क्वालिफिकेशन नहीं है। नंबर टू के ऊपर जो सबसे ज़्यादा लोग पूछ रहे हैं कि अगर वो सिक्योरिटी प्रोफेशन में आना चाहते हैं तो उनकी सैलरीज कितनी होंगी। सिक्योरिटी के लिए मैं आप लोगों को यहाँ पे एक चीज़ बता दूँ कि मिनिमम आपकी सैलरी मैट्रिक होनी चाहिए, टेंथ स्टैंडर्ड होनी चाहिए। अगर आप एज ए सिक्योरिटी गार्ड भी आ रहे हैं और आपकी जो मैट्रिक का सर्टिफिकेट है वो अटेस्ट होना चाहिए। डिफरेंट जो भी जॉब्स होती है उनके लिए सर्टिफिकेट का टेस्ट होना बहुत लाजमी है। उसके ऊपर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आपको पता चल जाएगा कि जब आप यहाँ पे आते हैं तो आपको जॉब्स के लिए कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स अटेस्टेड होना लाजमी है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है because बहुत सारे लोग होते हैं जब यहाँ पे आके उनको जॉब मिल जाती है लेकिन उसके बाद फिर उनके पास डॉक्यूमेंटेशन नहीं होती और फिर उनको एक लंबा प्रोसेस करना पड़ता है अपने डॉक्यूमेंटेशन को टेस्ट कराने के लिए। वो वीडियो आपको काफ़ी हेल्पफुल होगी, अब वो आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। तो सिक्योरिटी के लिए जैसा मैंने आपको बताया मैट्रिक की सर्टिफिकेट आपके पास अटेस्टेड मस्ट होना चाहिए। जो बेसिक सैलरी होती है सिक्योरिटी की वो 1200 होती है और जो आपका काम होता है वो 12 घंटे का काम होता है, 9 घंटे आपका जो बेसिक है और उसके बाद 3 घंटे ओवर टाइम। सो जो ग्रॉस सैलरीज मिल जाती है बहुत सारी सिक्योरिटी कंपनीज़ में अगर वो भी डिपेंड करता है कि कंपनी नई है या कंपनी ऑलरेडी वेल स्टैब्लिश है। जो नई कंपनी है वो जो स्टाफ को सैलरी देती है सिक्योरिटी गार्ड को ऑलमोस्ट लाइक अठारह सौ दिरहम तक दे देती है बारह घंटे की ड्यूटी के, जिसमें आपका बेसिक और ओवर टाइम शामिल होता है। लेकिन जो वेल एस्टैब्लिश कंपनी है, जो बड़ी कंपनी है, वो आपको दो हज़ार से लेके बाईस सौ के बीच में सैलरी दे देती है। ये मैं आपको बता रहा हूँ बारह घंटे की ड्यूटी के। इसके बाद जो सुपरवाइजर्स होते हैं डेफिनेटली वो पच्चीस सौ से तीन हज़ार के बीच में कमा लेते हैं। लेकिन सुपरवाइजर के लिए आपको यहाँ पे पास सिक्योरिटी का आपके पास ऑलमोस्ट लाइक पाँच साल का एक्सपीरियंस होना लाजमी है। नंबर टू के ऊपर बहुत सारे व्यूअर्स पूछे हैं जी कि हम अगर एज अ फाइनेंस सेक्टर में, अकाउंट सेक्टर में आते हैं तो उसमें हमें जो बेसिक बिल्कुल हमें स्टार्टिंग में कितनी सैलरी मिल जाएगी, इसके ऊपर भी डिपेंड करता है कि आपकी क्वालिफिकेशन कितनी है। डेफिनेटली जब आप एज अ सीनियर अकाउंटेंट आते हैं या चीफ अकाउंटेंट आते हैं तो आपकी सैलरीज तो स्टार्ट ही सात से आठ हज़ार दिरहम के बीच में होती है। लेकिन आप बिल्कुल एज अ स्टार्टिंग में आते हैं तो आपकी जो बेसिक स्टार्ट होती है वो ऑलमोस्ट लाइक दो हज़ार से लेकर पच्चीस सौ के बीच में होती है। इसके बाद जो मुझे काफ़ी सारे व्यूअर्स पूछ रहे हैं जी कि, और स्पेशली इनमें लेडीज़ हैं, वो कह रहे हैं जी कि अगर वो टीचिंग प्रोफेशन में आना चाहते हैं या नर्सेज के प्रोफेशन में आना चाहती है तो उनकी स्टार्टिंग सैलरी कितनी हो सकती है। टीचिंग और नर्सिंग का जो काम है उसमें यहाँ पे बहुत ही ज़्यादा डिमांड है, आपको बहुत ही ईजिली जॉब मिल सकती है। स्पेशली नर्सिंग फील्ड में, मेडिकल फील्ड के अंदर तो आपको बहुत ही ज़्यादा ईजिली जॉब मिल सकती है। टीचिंग और नर्सिंग में जो आपकी स्टार्टिंग सैलरी होती है वो काफ़ी अच्छी होती है, ऑलमोस्ट लाइक सात से आठ हज़ार के बीच में तो आपकी स्टार्टिंग सैलरी लगती है। इससे ज़्यादा भी हो सकती है, डिपेंड करता है कि आप कौन सी कंपनी में अप्लाई कर रहे हैं और उस कंपनी की कितनी कितनी बड़ी है वो कंपनी, कितना स्टाफ है और किस लेवल के ऊपर वो काम कर रहे हैं। लेकिन जो स्टार्टिंग सैलरी है वो सात से आठ हज़ार के बीच में आप लोगों की स्टार्ट हो जाती है। इसके बाद बहुत सारे व्यूअर्स हैं जिन्होंने ये भी पूछा जी कि अगर वो आईटी सेक्टर में आना चाहते हैं तो आईटी सेक्टर में डिपेंड करता है कि आपकी क्वालिफिकेशन कितनी है, बिकॉज़ ये एक ऐसा सेक्टर है जिसमें आप लोगों के पास क्वालिफिकेशन तो लाजमी होनी चाहिए। जो बिल्कुल स्टार्टिंग सैलरी होती है वो पाँच से लेके नौ हज़ार के बीच में होती है, लेकिन जब जैसे जैसे आपके पास एक्सपीरियंस आता है, कुछ मेरे ऐसे दोस्त हैं जो कि आईटी में काम कर रहे हैं वो पंद्रह से बीस हज़ार भी ले रहे हैं, लेकिन इस पंद्रह से बीस हज़ार में उनके पास तकरीबन पाँच से सात साल का एक्सपीरियंस भी होता है पीछे। इसके बाद जो व्यूअर्स हैं वो कह रहे हैं जी कि अगर हम लोग ड्राइविंग के प्रोफेशन में आना चाहते हैं, एज अ ड्राइवर आना चाहते हैं या बाइक राइडर आना चाहते हैं, तो उसमें हम लोगों की सैलरी कितनी मिलेगी। तो इसमें मैं आपको ये पहले बाइक राइडर के क्लियर कर दूं कि बाइक राइडर के लिए या ड्राइवर्स के लिए अगर आप लोग यहाँ पे आ रहे हैं तो आपके पास यहाँ पे यूएई का वैलिड लाइसेंस होना लाजमी है। अगर आप लोगों के पास यूएई का लाइसेंस नहीं है तो आपके पास सिर्फ बांग्लादेश, पाकिस्तान, इंडिया का लाइसेंस है तो आप उसके ऊपर डायरेक्टली ड्राइविंग स्टार्ट नहीं कर सकते हैं। आपको यहाँ पे क्लासेस लेनी पड़ेंगी, उसके बाद आपका टेस्ट होगा। जब आपके पास यूएई का लाइसेंस हो जाएगा उसके बाद आप इन जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जो बाइक राइडर्स की जॉब्स है उसमें आप लोग 2000 से लेके 3500 के बीच में कमा सकते हैं। ये मैं आपको इतना डिफरेंस इसलिए बता रहा हूँ कि इसके ऊपर डिपेंड करता है कि आप पर डे कितने घंटे काम करते हैं, पर डे कितनी डिलीवरीज को आप लोग डिलीवर करते हैं। जो ड्राइवर्स होते हैं उनमें ये होता है जी कि आपकी जो लाइसेंस है उसकी कैटेगरी क्या है। कुछ लाइट व्हीकल्स होती है जिसमें छोटी गाड़ियाँ आती है, अगर आप वो चलाते हैं तो आपकी जो सैलरी होती है वो अठारह सौ लेके पच्चीस सौ के बीच में होती है।
लेकिन जब आपके पास बस का या ट्रक का हैवी लाइसेंस होता है तो उसमें आपकी सैलरी पच्चीस सौ से लेकर पैंतीस सौ के बीच में आती है। इसके बाद बहुत सारे व्यूअर्स हैं जो ये पूछे जी कि अगर वो एज अ रिसेप्शनिस्ट आते हैं, कस्टमर सर्विस की जॉब्स में आते हैं तो उनको कितनी सैलरीज मिल जाएंगी। तो इसमें आपकी जो कस्टमर सर्विस रिसेप्शन के ऊपर जो लोग होते हैं या टेलीफोन ऑपरेटर्स होते हैं, उनकी जो स्टार्टिंग सैलरी होती है वो पंद्रह सौ से लेकर अठारह सौ के बीच में ही होती है। और स्पेशली कुछ कंपनीज ऐसी होती है जैसे कि आप किसी होटल के अंदर रिसेप्शनिस्ट का काम कर रहे हैं, कस्टमर सर्विस का काम कर रहे हैं, तो उसमें साथ में आपको अकोमोडेशन के साथ साथ खाना भी मिल जाता है, जो कि एक प्लस एक एडिशनल बेनिफिट हो जाता है आपके साथ। जो लोग यहाँ पे आना चाह रहे हैं एज अ वेटर और वेटरेसेस जो काम करना चाहते हैं फूड एंड बेवरेज के डिपार्टमेंट में, उनकी स्टार्टिंग जो सैलरी होती है वो 1200 से 1500 के बीच में होती है। फिर जैसे जैसे आपके पास एक्सपीरियंस आता है, आपकी जो भी नॉलेज होता है फूड के बारे में वो देखा जाता है वो कितना, तो उसके अकॉर्डिंगली आपकी सैलरी बढ़ भी सकती है, आपकी प्रमोशन हो सकती है। सुपरवाइजर, असिस्टेंट मैनेजर, मैनेजर के लेवल पर जब आप जाते हैं तो डेफिनेटली आप लोगों की जो सैलरीज हैं वो भी इंक्रीज़ हो जाती हैं। बहुत सारे लोग हैं वो कहते हैं जी कि कंस्ट्रक्शन के काम में हमें कितना मिल जाएगा, तो कंस्ट्रक्शन का काम एक मुश्किल काम है यहाँ पे, क्योंकि समटाइम आपको मालूम है यूएई में Dubai के अंदर सब टेम्परेचर कितना ज़्यादा होता है, लेकिन कंस्ट्रक्शन के काम में भी आपकी जो सैलरीज होती है वही नौ सौ से लेके बारह सौ के बिल्कुल स्टार्ट जो बिल्कुल एक बिगनिंग लेवल के कंस्ट्रक्शन में होती है उसमें होती है। इसके बाद जो सबसे ज़्यादा जिन वैकेंसीज़ के बारे में लोगों ने पूछा जी कि इसमें हमारी स्टार्टिंग सैलरी कितनी हो जाएगी, वो इंजीनियरिंग से रिलेटेड है, जिसमें सिविल इंजीनियर हो जाता है, टेक्निकल रिलेटेड में आप लोग मैकेनिकल इंजीनियर हुए, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हो गए, तो इसमें आपकी सैलरी कितनी होती है। इसमें आप लोगों का डिपेंड करता है कि आप बिल्कुल आपके पास क्वालिफिकेशन है, डेफिनेटली इंजीनियरिंग की डिग्री तो आपके पास होती है, लेकिन आपके पास एक्सपीरियंस भी है या नहीं है। डेफिनेटली बैक होम में आप लोगों के पास एक्सपीरियंस होता है, लेकिन यहाँ पे जो कंस्ट्रक्शन होती है या दूसरी चीज़ें होती है उनमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है as compare to back home. तो उसमें आप लोगों का एक्सपीरियंस भी लाजमी देखा जाता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि फ्रेशर्स को बिल्कुल जॉब नहीं मिलती, लेकिन इन uh, में फ्रेशर्स को जॉब मिलने में थोड़ा सा टाइम लगता है। इसमें क्या होता है कि जिन लोगों के पास डिग्रीज भी होती है वो पहले सुपरवाइजर के लेवल पर काम करते हैं और उसके बाद जब उनका एक्सपीरियंस बढ़ता है तो उसके बाद उनकी प्रमोशन हो जाती है। यहाँ पे जो जो इंजीनियरिंग के रिलेटेड की जिनके पास डिग्रीज होती है उनको ऑलमोस्ट लाइक पाँच से आठ हज़ार के बीच में जॉब मिल जाती है। डिपेंड करता है कि आप कौन सी कंपनी में और उस कंपनी में कितना साइज़ है, कितनी बड़ी वो कंपनी है, वो डिपेंड करता है कि उसमें आप लोगों की कितनी सैलरी लगेगी। लास्ट के ऊपर यही इंजीनियरिंग से रिलेटेड जो लोग हैं वो पूछते हैं जी कि अगर वो टेक्निकल काम के लिए आते हैं, जिसमें जो भी टेक्नीशियंस हो जाते हैं, इलेक्ट्रिशियंस हो जाते हैं, एसी हो जाते हैं, प्लम्बिंग का काम हो जाता है, या फिर कारपेंटर्स हो जाते हैं, तो उनकी सैलरीज कितनी मिलती है। तो उनको यहाँ पे जो सैलरीज उनकी स्टार्टिंग सैलरीज होती है वो पंद्रह सौ से लेकर दो हज़ार के बीच में होती हैं। और उसके बाद डिपेंड करता है कि आप के पास कितना एक्सपीरियंस है, आपके पास कितना नॉलेज है, तो उसके बाद आपकी प्रमोशंस भी हो सकती है। जो टेक्नीशियन से सीनियर टेक्नीशियन होता है या फिर सुपरवाइजर होते हैं। ये वो सारी वैकेंसीज थी जिनके बारे में लोग मुझसे बहुत ज़्यादा पूछ रहे थे ये कि हमें कितनी सैलरीज मिलेंगी। इसमें अगर मैं आप लोगों के कोई प्रोफेशन को मिस कर गया हूँ तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, डेफिनेटली मैं आप लोगों को उसके बारे में भी बता दूंगा।
अपार्ट फ्रॉम this अभी जो करंट वैकेंसीज अवेलेबल हैं, बहुत सारी ऐसी भी वैकेंसीज हैं जो कि अभी जिनके लिए हायरिंग हो रही है, उन सब के लिंक्स भी नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएंगे, आप वहाँ से देख के अप्लाई भी कर सकते हैं। अपना ख्याल रखिएगा अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।